कोरोना संक्रमर के बरते मामलों पर स्कूली बच्चों के पेरेंट्स काफी परिशान अभी भापकों की मिले जुली राय आई सामने कुछ अभी भापकों का कहना बंद हो स्कूल तो कुछ का कहना कोरोना के मामले है काफी कम दिल्ले में बरती गर्मी से लोग परेशान, मार्केट में बढ़ी AC कूलर फ्रिच की डिमांड तुकानदारों का कहना ग्रहा कर रहे, AC कूलर की जम कर खरीददारी आगे बढ़ेगी और डिमांड मंडोली रोड मार्केट में प्लास्टिक पर प्रतिबंद के बावजूद हो रहा इस्तमाल सौ दिनों तक चलेगा जागरुपता अभियान एंजियों ने प्लास्टिक से बनी चीजों की लगाई प्रदश्टनी नुकर नातक का किया आयोजन श्वादरा में स्पेशल स्टाफ के हत्ते चोड़े चार आरोपी, 200 ग्राम सोने, 2 किलो चांदी सहित कैश की चोरी नशे की लट को पूरा करने के लिए देते थे घटना को अंजाम अजय माकन के बयान से पूर्विदिली के कॉंग्रेस नेता सहमाद, कॉंग्रेस नेताओं ने कहा आप पार्टी भस्ट पार्टी, नहीं दिखानी चाहिए सहन भूती नमस्कार मैं आपके साथ अंखिता पाला आप सभी का पूर्विदिली खास में एक बार फिर से स्वागत धरू करते हैं खबरों की तरफ गर्मी उपर से कोरोना संक्रमा का खत्रा लगातार बढ़ता जा रहा है ऐसे में स्कूली बच्चों को काफी परिशानी का सामना करना पड़ रहा है कोरोना के मामलों में उच्छाल देखा जा रहा है और ऐसे में रोजाना घर से बहार निकलने वालों के संक्रमित होने का खत्रा भी बना हुआ है इसे सबसे ज़्यादा खत्रा बिमार, बुज़र्गों और साथ ही स्कूल जाने वाले बच्चों को है क्योंकि इनकी यूमनिटी काफी कमजोर होती है इन पर बैक्टिरिया या फिर वाइरस का असर जल्दी हो जाता है ऐसे में स्कूल जाने वाले बच्चों के पेरन्स काफी चिंतित हो रहे है इसकूलों का नया शेशन भी शुरू हो गया है और ऐसे में आभी भावक्त चाहते हैं कि स्कूलों को बंद कर देना चाहिए वही कुछ लोगों का कहना है कि अभी कोरोना के मामले अभी इतनी जादा गंभीर नहीं है कि स्कूल कॉलेज को बंद कर दिया जाए तो उस अनुबहों को देखते हुए स्कूल को तुरंत बंद कर देना चाहिए बच्चो की जिंदकी पहले है और पढ़ाई लिखाई बाद में और वैसे भी अभी पढ़ाई इतनी होने रहे है स्कूल बंद भी है चुट्टिय पढ़ने का वैसे भी समय है यदि बच्चो की को तुरी आज़ बच्चो की बच्चो की बात बताना चाहिता हूं कि जो भी है करोना की वाइप साइभी है तो इन से हमें डर ना नहीं चाहिए अभी स्कूल कॉलेज नहीं बंद करना चाहिए मैं गाउर्मेंट से आगराह करता हूँ कि अभी स्कूल कॉलेज प्ले रहे ताकि बच्चों का फिचर अभी बरबाद ना हो गर्मियों के मौसम भढ़ने के साथ ही एसी और फ्रिज की सेल में जोरदार तेजी देखने को मिल रही तेज गर्मी की वज़े से रेफ्रेजरेटर एयर कंडिशनर कूलर और पंकों की मांग में तेजी आ गई है आपको बतादे कि वहीं बढ़ती गर्मी पर दुकानदारों में कहा कि मार्च के महीने में बिक्री काफी कम हुई थी लेकिन अप्रैल से अच्छे खासी बिक्री शुरू हो गई है एसी कूलर फ्रिज के डिमांड भी बढ़ने लगी है लोग खरिदारी करने के लिए मार्केट में भी पहुच रहे हैं फोड़ा सा यह है कि जो सीजन नहीं अगे बढ़ गया है प्रश जितने भी सीजन है उन सब का रिकार जो है वो तोड़ी और जो ज़्याद निकिल गया है जो लास्ट मन्थ जो फड़ा पोड़ जाँ रहा है वो इस मंथ में क्लियर जाए और इस से ज्यादा होने के चांसेज हैं कम होने के चांसेज नहीं हैं तुड़ा कोई फ़र्ग रहते हैं व कभी अशाद 2000 कम्या ओपर लोकिश ड़ेती है और निचे कर जेती हैं वो स्टॉ कर सकते हैं बहुत अच्छा रिस्टोंस है बहुत जो भी कस्पर शोरूम पहार है और सारा कस्पर एसी का कूलर का अपनी फैमिली के साथ आ रहा है सारा एसी यहां पर अपना चुवाइस कर रहा है तैसे सैंस्टंग आईयद बैमिशिबुशी एल जी वर्पोन अपना लॉ लोगों के स्वास पर पड़ रहा है और आपको उदादे कि श्रहद्रा के प्रश्रासनी का धिकारी की नेतरत में मंडोली रोड मार्केट ट्रेड एसोशेशन के साथ में मिलकर जागरुकता अभ्यान चलाया जा रहा है दरसल यह अभ्यान सो दिनों में सिंगल यूज प्लास प्रशनी का आयूजन किया गया मैट्रो वेस्ट की आई इसी टीम द्वारा नुकर्णाटक के माध्यम से नुक्सान के बारे में भी बताया गया कि जो समाल है कि जो भच्छें चिप सूल को पड्राफे ऊस κरेश बनाया गया कि आप ग्ञान प्लास्टिक सब to me बनाई गई है यह देखे इतला फॉंट उबाद यह बनाया गया यह चिप्स के कुर कुरे के प्लास्टिक जिजने भी पैकेक है उससे चीजे बनाई गई है अब लोगे अब लिए चिला रही है कि तो अब लोग पर आज़त ने करेंगे तो अब लोग आपको इसे पर देखे आप लोग ताकि अम लोगो विशारी होएं तीजी के शमस्या है और अब उससे वही बतानी कोशिश्य लेकि अलगने तीजे बन जाती हैं तो वहीं की बारदात को अंचाम देने वाले चार आरोपियों को पुलिस ने धर्दबोच लिया है दरसल पूरा मामला बलबीर नगर एक्स्टेंशन का है जहां पर 200 ग्राम सोने के गहने और साथ ही दो किलो चांदी के गहने और नगदी चोरी होने का मामला सामने आया था आपको जा कि जानकारी जुटाका सीसी टीवी फुटेज के माध्यम से तीन आरोपियों को धर्दबोच लिया है सीसी टीवी के माध्यम से बदा चला कि पहले भी दो मामलों में शामिल रह चुका है पूस्ताज के दुरान आरोपी सोहन और पसोनू ने खुलासा किया कि उसने अपने तीन सातियों संदीप प्रताप और और अकाश और रहुल के साथ में उक्तचोरी को अंजाम दिया नश्य की लट को पूरा करने के लिए घटना को अंजाम देता था शादत रिष्टिक के शादरा थाने में एक मामला दरजुआ था जहां पर घर में चोरी का मामला सुलजा लिया है ज़्यादा जानकारे के लिए उपायोग रोहित मिना जी मेरे साथ है यह पाँच अपरेल के हमारे पास एक लेडी है पूनम इनों ने एक घर में चोरी की इंसिडेंट को रिपोर्ट किया यह इंपोर्टन चीज इसमें रही कि इनके घर में इनके हस्बेंट को हाटे टेक आया था काफी टीम की आनलेसिस में काफी यह जो चोर थे यह आटो का भी उज़ करे थे काई गाड़ियों का भी उज़ करे थे एक गाड़ी छोड़ते दूसरी गाड़ी उज़ करते और नमबर भी फॉर्च कर रही थी इस तरीके से काफी फुटेज 12 किम्टर की फुटेज देखन सोहन है वो लोनी का है संदीप है वो मौचपूर का है और एक आकाश है वो भी नौट इस जिले का है तीनों को हमने अरेस्ट कर लिया है इसमें लग 2 लाग रुपे कैश और 3 लाग से उपर का हमने गोल्ड और इसमें चांदी और घडियां और स्कूटी जो क्राइम में सिसन लाइफ दिली कॉंग्रिस निता आजय माकन ने रविवार को सीम केश्जरिवाल से सहन बूती ना दिखाने के लिए कहा है और साथ ही कहा कि उन्हें समर्थन ना दिया जाए कॉंग्रिस निता आजय माकन ने परोच रूप से अभिशेक मनू सिंधवी पर भी बिना ना इंटरनाथ ने कहा कि वकील का काम है वह अपना काम करेंगे आजय माकन ने जो बात कही है वह काफी सही है जिस तरीके से महत्मा गांदी की समाधी पर जाते हैं उनको महां पर जाना शोभा नहीं देता मैं कॉंग्रिस के नेता रतन सिंग पवार ने भी कहा कि आम आदमी पा पाई है और साथी अजय माकन ने एक एक शब्द बिल्कुल सही कहा है और मैं तो एक बात कहता हूं कि केजनी बाल पे कॉंग्रेस नेता हो को भरोसा नहीं करना जाए को कि यह आदमी भरोसा के लाइक नहीं है यह कभी भी दोगा देसता है किसी को भी तो मैं कहता हूं प्रसाचार इसने इन लोगों ने किया है उसी का नतीज आए कि सतिंद्र जैन और बनिश्यों सुद्या अलोटी जेल में है अब केजरिवाल का नंबर आ रहा है तो यह मात्मा गांदी के समाधी पर जा रहे है मां उनको प्रणाम करने अरे उनसे पूचो मात्मा गांदी की दिल्ली देख रही है करेशन तु किया है इनों उसके अंदर एको सिसोदियाजी जेल में है सतंदर जैन है सतंदर जैन को भी इतने दिन हो गई उनको जमानत नहीं मिली तो इसमें आप रहम यह नाजा लगा सकते है कि कुछ ने कुछ कुछ करप्शन इसमें है अग केजरी वाल दी कि हम क्यों परवई करेंगे हम कोट को जूटा बताएं या पुलिस को ढोता बता है यह तो हमें इस बात का पतानी में लेकिन कूर्ट से पता लगता है कि कुछ ना कुछ ना कुछ नहीं कुछ कुछ कृप्शन के करावल पकर सेखरेखेस के isन संजे सोधी ने भी भी काट दिया साथ ही एक दिन पहले पोलिस कर्मियों और फैक्टरी मालिक कुल्दीप सिंग ने वर्दी का रॉब दिखाकर द्रस्ट्रिबादित स्ट्रियम और उनकी टीम को बंधब बनाकर पिटाई की थी जो मल वाटर एक्ट वाटर पॉलुशन एक्ट है उसके तरव ही मतले निकी की है और मेरे विभाग की तरब से लेशन पर इंट चला रहे तो एक बिजली चोरी का भी केस उनके उपर बनाया नहीं जाएगा विटर भी काट दे गया है पूर्वे दिली के पीद विहार में जुआं खेल रहे तीन लोगों को पुलिस ने गिरपकार किया है दरशल पूरा मामला राधा प्लेस की जुगी का है जहां पर पैट्रोलिंग के दोरान पूलिस को सुचना मिली थी कि जुगी के अंदर जुआ खेला जा रहा पूलिस ने महा पर छापे मारी कर तीन लोगों को खिरासत में लिया है उनके पास से पैसेट सो रुपए और ताज की गटी बरामत की गई मैं जिले के डिसीपी ने बताया कि आरोप्यों पर पहले से भी कई मुकद में दर्ज हैं पूर्विदिली के स्वामी देनंद होस्पिटल में हजारों लोक रोजाना इलाज के लिए आते हैं यहां काफी समय से एको की मशीन जो को काफी रहत मिल रही हमारे हां एक एको काडियोग्राफी होती है मशीन जिससे की एको काडियोग्राफ किया जाता है पेशिंट का वो डेर साल पहले खराब हो गई थी बहुत महंगी मशीन आती है वो करीबन 32 लाग की लेकिन अब हमने नई मशीन खरीद ली है और बहुत पर जो एफर्ट करके मशीन खरीद ली है और अब यह मशीन हमारे सुचारू रूप से काम कर रही है उत्दरपूर्पे दिली के सीलंपूर के एक गोदाम में आग लग गए आग लगने के बाद में इलाके में अफरत अफ्री मच गई फायर विभाग को 12 बच कर 34 मि मिली थी कि मौके पर पांच गारियों ने जुआ कर आग पर काबू पाया अभी सभी कर्मचारियों को बहार निकाला गया है किसी भी तरह कि कोई भी हताहत की खबर सामने नहीं आई है फिलाले इस बुर्टन में तना ही तमाम खबरों के लिए आप देखते रहें सीसीन